अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो जी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड है, जिसके मुझे आप सबके बहुत कमेंट्स आ रहे थे कि मैं अपने बच्चों की 24 आवर जो Diaper routine है वो आप लोगों के साथ शेयर करूं। फाइनली जी ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुकी हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। वीडियो की शुरुआत मैंने की है नाइट टाइम से। अभी मैं यहाँ पर इनके फीडर बना रही थी दोनों के। अच्छा, जो मेरा छोटा बेटा है ना वो रात को एक फीडर पीता है और एक सोते हुए, मतलब वो रात में दो फीडर पीता है। और जो मेरा बड़ा बेटा है ना बस वो सोते हुए ही एक फीडर पीता है, फिर उसके बाद उठ के वो जो है ना दोबारा फीडर पीता है। अच्छा, ये हैं जी हगिस के पैंट डायपर और इनको यूज़ करते हुए मुझे वन मंथ हो गया है और बहुत ही अच्छे हैं, कंफर्टेबल हैं, लॉन्ग लास्टिंग हैं, लीकेज बिल्कुल नहीं होती है इनमें, रैशेस भी बिल्कुल नहीं होते हैं बच्चों को और काफ़ी ज़्यादा ये डायपर सॉफ्ट हैं और बहुत ही अच्छे हैं। मेरे जो है ना वो बच्चों को फाइव नंबर मैं लगाती हूँ, दोनों को ही फाइव नंबर, और इनकी फिटिंग साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है। अच्छा, जो छोटा बेटा है ना उसको ये बिल्कुल सही आता है साइज़, और जो बड़ा है ना उसको थोड़े से लूज़ होते हैं, तो क्योंकि बड़ा जो है वो थोड़ा सा पतला है, लेकिन छोटे को जो है ना उसको पहनाते हैं तो उसको फिटिंग बिल्कुल सही आती है, क्योंकि जो बड़ा है ना उसका अक्सर जब डायपर फुल होता है ना तो थोड़ा नीचे खिसक जाता है, लेकिन गिरता नहीं है। बहुत ही अच्छे इनके डायपर हैं और फिटिंग भी इनकी बहुत अच्छी है। जिस जितना भी हम इसको स्टिच कर रहे हैं ना ये आराम से जो है वो हो जाता है। तो बस ये अभी रात का टाइम है और रात को जो इनको मैं डायपर लगाती हूँ ना वो दस बजे लगाती हूँ, क्योंकि दस बजे ही मैं इनका हाथ मुंह धो के इनको रूम में ले जाती हूँ दूध बनाने के बाद। बस बेड पे जाके फिर इनका जो है ना उसी टाइम Diaper Change करती हूँ और इनका हाथ मुँह धोना होता है और उसके बाद जो है ना इनको दोबारा से मैं डायपर लगा के और नाइट क्रीम हो या फिर लोशन जो भी लगाना होता है इनको रेडी करके तो मैं सुला देती हूँ। और मतलब ये सब काम करते हुए मुझे बीस मिनट लग जाते हैं, बीस से तीस मिनट में ये लोग बेड पर सो जाते हैं। तो बस ये छोटे का मैंने हाथ मुंह धो के उसको चेंज करा दिया है और साथ में इसको जो है ना मैंने लगा दिया है ये हगिस का पैंट डायपर। और दूसरा जो आप लोग मुझसे पूछते हैं कि मेरे बच्चे पोटी ट्रेनिंग है या उनकी पोटी ट्रेनिंग वीडियो जो है ना वो आप लोगों के साथ शेयर करूं। असल में जो बड़ा बेटा है ना उसको मैंने थ्री मंथ से ही ट्रेन कर दिया था, वो अभी तक ही वाशरूम में करता है। हाँ, जब बीच में इनको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है ना तो फिर इनकी टाइमिंग आगे पीछे हो जाती है, तो फिर ये है कि डायपर में कर लेते हैं। उसके अलावा ये वाशरूम में पॉट के ऊपर ही करता है मेरा बड़ा बेटा। और छोटा जो है ना इसको मैंने काफ़ी टाइम से ट्रेन करना शुरू किया हुआ है, लेकिन अभी तक ये सीख नहीं रहा, अभी तक मेरे हाथ में नहीं आ रहा, क्योंकि बड़े के टाइम ना इसको मैंने फुल फोकस दिया था। और जब छोटा हुआ था ना उस टाइम मैं बड़े के साथ इतना ज़्यादा बिजी होती थी, वो उसको उठाने नहीं देता था छोटे को, तो उसको जो है ना इतना ट्रेन करने में मैं नाकाम रही हूँ। लेकिन अभी उसकी भी ट्रेनिंग चल रही है और बहुत जल्द ना इसकी वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बस जी बड़े और छोटे को डायपर लगा दिया था मैंने, तो यहाँ पर जो बड़ा है ना उसका भी मैंने हाथ मुंह धो के तो बस इसको भी मैंने जो है डायपर लगा दिया है बस। अच्छा, बड़ा जो है ना वो खुद ही डायपर लगाता है, अभी कभी मैं लगा देती हूँ। जब से ये मैं पैंट वाले डायपर यूज़ करने लगी हूँ ना तो वो खुद ही अपना डायपर भी पहन लेता है और ख़ुद ही अपना जो है वो पजामा भी पहन लेता है। दूध इनका रेडी है तो बस अभी जो है ना इनका हो गया है सोने का टाइम। अच्छा, डायपर वगैरह जो है मैंने इनको लगा दिए हैं और अभी हो गए हैं टेन फोर्टी। अच्छा, जब वीडियो बनानी होती है ना वैसे तो जल्दी हो जाता है सारा काम, <laughs> वीडियो के चक्कर में ये है कि थोड़ा सा देर हो जाती है, मुझे बीस पच्चीस मिनट ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो बस जी यहाँ पर दोनों ही ये बच्चे जो है ना बेड के नीचे घुसे हुए थे, कोई चीज़ इनके नीचे चली गई थी। तो बस जी अभी ये आ गए हैं बेड पे और इनको मैंने दे दिया है दूध। तो बस ये एक एक फीडर पियेंगे और उसके बाद जो है ये लोग फिर सो जाएंगे। और फिर छोटा बेटा जो है ना वो मेरा तीन और चार बजे रोता है और उस टाइम फिर इसने एक फीडर पीना होता है और उसके बाद फिर सुबह उठ के पीता है। बच्चों को मैंने फीडर दे दिए हैं और यहाँ पर टाइम हो गया है टेन फोर्टी। तो बस अभी ये लोग सो जाएंगे। सुबह में भी दोनों भाई साथ ही सो के फीडर पीते हैं और साथ ही कहते हैं कि हमारे ऊपर ब्लैंकेट भी डाल दें। अच्छा, यहाँ पर अभी टाइम हो रहा है साढ़े नौ का। तो बस इन्होंने दूध पी लिया है और उसके बाद फिर मैंने इनको लेके जाना होता है वाशरूम और इनको पोटी भी ट्राई करा देती हूँ, करनी होती है तो कर लेते हैं, नहीं तो फिर नहीं करते हैं। फिर इनको घंटे डेढ़ बाद फिर लेके जाती हूँ। और सबसे अच्छा टाइम यही होता है कि मॉर्निंग में बच्चे की ट्रेनिंग हो जाए ना तो माँ के लिए भी ईजी हो जाता है और बच्चों के लिए भी इजी हो जाता है। तो यहाँ पर ये इसका वही डायपर है जो मैंने रात को दस बजे लगाया था और अभी यहाँ पर देखें कि साढ़े नौ का टाइम है। ये फ्रंट और बैक इसकी दोनों साइडें फुल हो चुकी हैं, लेकिन ये डायपर अभी तक लीक नहीं हुआ। तो ये बहुत ही अच्छे डायपर हैं, फुल भी हो जाए तो लीकेज नहीं होती है। इसमें देखें इसका फुल डायपर जो है भर चुका है, लेकिन इसमें कोई लीकेज नहीं हुई। तो बस इसको मैंने अभी वाशरूम लेके जाना है और उसके बाद जो है ना ये शी वगैरह करेगा, फिर इनके हाथ मुंह धोऊंगी, इनको फ्रेश करूंगी और उसके बाद जो है ना इनको नए डायपर लगा दूंगी। अच्छा, इनके जो कपड़े हैं ना वो मैं रात को ही चेंज करती हूँ, जैसे कि मैंने कल दस बजे चेंज किए थे रात में, तो आज जो है ना सारा दिन इनके यही कपड़े चलेंगे अगर ये लोग ख़राब नहीं करें तो। हाँ, कुछ ऊपर लगा दें, ख़राब हो जाए तो फिर मैं चेंज कर देती हूँ। तो बस यहाँ पर जो है ना मैं इसको बिठाया हुआ था पॉट पे, क्योंकि आजकल इसकी पोटी ट्रेनिंग चल रही है तो मुझे काफ़ी टाइम देना पड़ता है, लेकिन इसके पास ही बैठना पड़ता है, नहीं तो ना ये शी करता है और ना ही पुप्पू करता है, उठ के बाहर आ जाता है। बीस पच्चीस मिनट मैंने इसको बिठाया है पॉट के ऊपर, इसने बस सी की है और पुप्पू नहीं किया, क्योंकि अब इसकी ट्रेनिंग चल रही है तो अक्सर ये होता है कि कभी कर लेता है, कभी ये पुप्पू नहीं करता तो रोने लग जाता है। बस फिर मैं इसको जो है ना बाहर लेके आ गई थी और इसको जी मैंने लगा दिया है डायपर। और यहाँ पर टाइम जो है वो हो गया है तकरीबन दस का और अभी जो है बड़े को भी जो है डायपर लगा दूंगी। अच्छा, इसका डायपर जो है ना बड़े का, इसका फुल नहीं होता है जल्दी। छोटे का डायपर जो है ना दिन में भी जल्दी फुल हो जाता है और सुबह में भी फुल होता है। अब इनको मैंने साथ ही डायपर लगाए थे। इसका जो है ना बड़े का फ्रंट से भी देखें बिल्कुल ड्राई है डायपर और बैक से भी इसका डायपर देखें अभी बिल्कुल खाली है, फुल नहीं हुआ।
बड़े का डायपर इतनी जल्दी फुल नहीं होता है, जैसे कि अब छोटे का डायपर है ना, अक्सर दिन में पाँच डायपर या चार यूज़ होते हैं, और बड़े का जो है ना कभी पाँच नहीं होते हैं, उसकी अक्सर जो है ना चार डायपर ही यूज़ होते हैं, क्योंकि इसका डायपर इतनी जल्दी फुल ही नहीं होता। अक्सर जो है ना कभी पाँच घंटे भी हो जाते हैं तो फिर भी इसका डायपर बिल्कुल ड्राई होता है, लेकिन मैं चेंज कर देती हूँ। अगर बड़े बेटे का मैं Diaper Change ना करूँ ना, फुल होने का वेट करूँ, तो कहीं इसका मुझे लगता है कि सात घंटे भी इसका एक डायपर चल जाता है, लेकिन इतनी देर बच्चे को डायपर नहीं लगाना चाहिए, टाइम से ही चेंज कर देना चाहिए। तो यहाँ पर अभी बड़ा बेटा है उसको भी वॉशरूम में लेके आ गई हूँ, ये भी अभी पुप्पू कर रहा है, क्योंकि छोटे ने तो नहीं किया था, लेकिन बड़े ने जो है वो उसने पोटी कर ली थी। हाँ ये है कि थोड़ा टाइम देना पड़ता है, मुझे आधा घंटा लग जाता है इनके साथ बैठना, इनके साथ बातें करना, और फिर जाके कहीं ये शी पुप्पू करते हैं। शी तो कर लेते हैं, पुप्पू करवाना इनको बहुत ही मुश्किल हो जाता है। पर बड़े को मैंने पजामा पहना दिया और वो मेरे साथ फाइट कर रहा था कि मेरा पजामा दे दे, मैंने खुद ही पहनना है। मैंने कहा आ जाओ मैं पहनाती हूँ, इतना टाइम लगाओगे। अभी है जी दो बजे का टाइम, दो बजने में से अभी पंद्रह मिनट रहते हैं। तो यहाँ पर इनके मैं Diaper Change करी थी और इसका छोटे का वही डायपर है जो मैंने सुबह लगाया था, तो इसका डायपर अभी फुल हो गया था। तो सोने से पहले मैं दोनों के Diaper Change कर देती हूँ। जो रात वाला डायपर है ना वो काफ़ी टाइम निकाल जाता है, लेकिन दिन में जो है ना ये लोग खाते पीते हैं, शी वगैरह करते हैं, जूस वगैरह पीते हैं, तो इनके डायपर जो है ना दिन के वो जल्दी फुल हो जाते हैं। तो छोटे का भी मैंने चेंज कर दिया है और बड़े का भी जो डायपर है ना उसका भी फुल हो गया है, तो इसका भी चेंज कर दूंगी, क्योंकि दिन में जाहिर सी बात है रात में बच्चे इतने शी नहीं करते हैं, लेकिन दिन में एक्टिव होते हैं, तो दिन में इनके डायपर ज़्यादा यूज़ होते हैं। लेकिन छोटे का डायपर जो है ना वो फुल था, लेकिन बड़े का डायपर अभी तक भी फुल नहीं है, लेकिन मैंने चेंज कर दिया है क्योंकि सोने का टाइम होता है ताकि बच्चा आराम से रिलैक्स होके ना हाँ सोए। और जो इनको रैशेज़ के लिए मैं क्रीम यूज़ करती हूँ ना वो मैंने काफ़ी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर की है। तो बस जी इनको वैसे ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ दिन में मैं एक बार ही इनको क्रीम लगाती हूँ, उसके अलावा ज़रूरत ही नहीं पड़ती है क्रीम लगाने की। तो बस जी बड़े को भी मैंने शी करा के वॉश किया था और उसके बाद उसको भी डायपर लगा दिया है, छोटे को भी। यहाँ पर पूरे दो बज गए थे और दो बजे जो है ना मैंने इनको सुला दिया था। दो बजे ये लोग सोते हैं और फिर उठते हैं चार बजे। और अभी जो है ना ये सो कर उठ चुके थे और पापा के साथ जो है ना बाहर से भी होके आ गए थे, अपनी गन लेके आए थे दोनों भाई, तो उनके साथ खेल रहे थे, चीज़ लेके आए थे वो भी इन्होंने खा ली थी। तो बस अभी जो है ना मैं इनका कर रही थी Diaper Change. अच्छा यहाँ पर मैं छोटे का Diaper Change कर रही थी, अभी था टाइम साढ़े चार का, क्योंकि इसने जो है ना अपना डायपर गंदा कर दिया था। इसने सुबह को जो है ना वो पोटी नहीं की थी वाशरूम में, तो इसने अभी डायपर में कर दी है। तो बस इसको मैंने वॉश किया है, अभी इसका जो है ना Diaper Change कर दूंगी। लेकिन बड़े का डायपर अभी चेंज नहीं करूंगी, उसका डायपर जो है ना छः बजे चेंज करूंगी, क्योंकि उसका डायपर जो है अभी फुल नहीं है। अच्छा फुल इसका भी डायपर नहीं था, इसने पुप्पू कर दिया था तो मैंने इसका Diaper Change कर दिया है। तो यहाँ पर मैं इनको दे रही थी अभी डोनट। अच्छा आज जो है ना लंच लंच के टाइम पे इनके पापा घर नहीं आए थे, लेट हो गए थे, तो उनको मैंने बोला था इनके लिए डोनट लेके आना है कि इन दोनों को ना डोनट बहुत पसंद है।
डोनट जो है इनके पापा ने ले लिया था, गाड़ी में रखा हुआ था, तो फिर जब घर आए थे उस टाइम लेके आए थे, तभी ये दोनों भाई डोनट खा रहे थे और बहुत ही खुश हो रहे थे। वैसे हम इनको नॉर्मल रूटीन में नहीं देते हैं, ऐसा होता है कि महीने में एक बार या दो बार ही इनको खाने के लिए डोनट देते हैं, वो भी जब इनको इनका मतलब दिल कर रहा हो मांगते हैं फिर ही इनको डोनट मिलता है खाने के लिए, वरना नॉर्मल रूटीन में इनको कोई जो है ना वो डोनट हम नहीं देते हैं खाने के लिए। तो यहाँ पर जो है ना टाइम हो गया था अभी छः का, तो अभी जो है ना मैं Diaper Change कर रही हूँ बड़े का। तो बड़े का जो डायपर मैं अभी चेंज करूँगी ना, फिर ये साढ़े नौ बजे तक रात को चलेगा। फिर साढ़े नौ बजे के बाद मैं तैयारी करती हूँ सोने की, इनका हाथ मुँह धोना, इनका चेंज करवाना होता है, इनको ब्रश करना होता है, और जब तक पूरे दस भी बज बज जाते हैं और हम बेड पर भी पहुंच जाते हैं। इनके कपड़े वगैरह जो है ना वो रात को ही मैं चेंज करती हूँ, जैसे कि मैंने कल चेंज किए थे तो आज पूरा दिन यही कपड़े इन्होंने पहने हैं। और फिर अभी जो है ना रात को मैं इनके कपड़े चेंज करूँगी, इनको ब्रश भी करवाऊँगी और उसके बाद फ्रेश करके फिर इनको मैं सुलाती हूँ। तो बस अभी इसको भी मैंने डायपर लगा दिया है, इसका अभी चलेगा साढ़े नौ बजे तक। अभी यहाँ पर मैं छोटे का Diaper Change करने लगी थी और ये उसका डायपर है जो मैंने साढ़े चार बजे लगाया था। अभी आठ बजे का टाइम है तो अभी इसका डायपर फुल हो गया है। अभी मैं इसका Diaper Change कर दूंगी और फिर इसका मैं Diaper Change करूंगी रात को सोते हुए दस बजे। ये है जी मेरे दोनों बच्चों के 24 आवर diaper changing routine, जिसमें बड़े बेटे के चार डायपर यूज़ हुए हैं और छोटे के पाँच से छः। अच्छा, ये इनकी डेली Diaper changing routine होती है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। यहाँ पर फिर नेक्स्ट डे था और शाहजन के लिए हमने किया था पिज़्ज़ा ऑर्डर आज, क्योंकि शाहजन जो है ना वीक में एक बार या दस दिन में एक बार पिज़्ज़ा ज़रूर खाता है। जब उसका दिल होता है तो फिर हम उसके लिए पिज़्ज़ा ऑर्डर कर देते हैं। तो बस जी यहाँ पर हम अपना पिज़्ज़ा एंजॉय कर रहे हैं। आज की वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ। होपफुली कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। कि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।